हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों, सीरियल गुम है किसी के प्यार में। सीरियल के मेकर्स इतने दिन प्रोमो दे ही नहीं रहे थे और अब प्रोमो दिया तो तीन तीन टीवी सीरियल का एक साथ प्रोमो दे डाला। लेकिन यहां पर जो लेटेस्ट प्रोमो गुम है किसी के प्यार में का चल रहा है ना, इसको लेकर सवाल आप लोगों के रुके नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि यहां पर सभी जो है वो ईशान के पास जाती है, पर ईशान जो है यहां पर सभी का प्रपोजल एक्सेप्ट करने से साफ इनकार कर देता है और सभी लोगों को प्रोमो के अंदर सभी की रिस्पेक्ट पूरी तरीके से डिस होते हुए नजर आई है, डिसरिस्पेक्ट होते हुए नजर आई है। और यहां पर सभी के फैंस जो है एक बार फिर से आड़े हाथों से जो है ईशान को ले रहे हैं और गुम है किसी के प्यार में के मेकर्स को कोस रहे हैं कि क्यों ये सब करते हैं वो लोग। अब यहां पर ऐसा क्या हो गया कि ईशान यहां पर सभी के हाथ से एक बुके तक नहीं ले सकता, एक लेटर तक नहीं ले सकता। तो देखो यार, गुम है किसी के प्यार में का प्रोमो है ना, उनकी स्टोरी लाइन की तरह ही बिल्कुल अनस्टेबल होता है। तो मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं, पूरी सच्चाई इस प्रोमो के बारे में भी, एंड ये सीन एग्जैक्टली होगा कैसे वो मैं आपको बताऊंगा, because अक्सर आप जैसा देखते हैं जरूरी नहीं है कि सीरियल में आपको वैसा ही देखने को मिले। अब देखो, यहां सबसे पहले आने वाले एपिसोड में गुड़ी पाड़वा का त्योहार जो है घर के अंदर सेलिब्रेट किया जाना है और यहां पर चिन्मय की एंट्री पूरी तरीके से आपको देखने को मिल गई है। बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि रजत भाई आपने कहा था कि चिन्मय जब पूरी तरीके से सामने आएगा तो इसका एक अलग शरीफ लुक हमको देखने को मिलेगा, पर यहां पर तो वो गिलासों में शराब पीते हुए नजर आ रहा है। तो देखो, ये शिखा के सामने उसका चेहरा है, लेकिन घर में जब वो एंट्री लेने वाला है तो वहां पर उसका लुक और उसका बिहेवियर बहुत चेंज आपको नजर आएगा, because उसे भी पता है कि भोसले हाउस में इस तरीके से जाना जो है अपने आप में उड़ता तीर लेना है और अगर अपने मंसूबों को कामयाब करना है तो यहां पर यशवंत का अच्छा बेटा बनकर दिखाना ही पड़ेगा, कुछ समय के लिए ही सही, लेकिन जरूरी तो है, because सारी सत्ता फिलहाल जो है वो यशवंत के हाथ में ही है। वेल, चिन्मय के बारे में पिछले तीन चार वीडियो से क्या पिछले कई सप्ताह से लगातार हम बात कर रहे हैं, लगभग चीजें आपको पता है स्टोरी लाइन में कैसे आगे बढ़ने वाली है, एंट्री के टाइम पर क्या पूजा पाठ वाला सीन होने वाला है, पूजा की आरती थाली वगैरह सब कुछ मैंने आपको बताया है। अगर आप लोगों ने नहीं पता है तो पिछले वीडियोस देख लीजिएगा। हम लोग चलते हैं प्रोमो के ऊपर, because फिलहाल सबसे इंपॉर्टेंट जो है आप लोगों के सवालों से पता चल रहा है कि टॉपिक ये वाला है। अब देखो यार, यहां पर आप सभी को पता है कि सभी जो है वो ईशान को लेकर अब काफी ज्यादा अच्छा फील करने लगी है। उसे समझ में आने लगा है कि ईशान सर जैसा वाकई में अच्छा इंसान हो ही नहीं सकता है और यहां पर ईशान को जो है वो पसंद करने लग गई है। लेकिन यहां पर रीवा जो है अभी भी बीच में बैरियर बनकर खड़ी है, स्पीड ब्रेकर बनकर खड़ी है, जो कि यहां पर परेशानियां खड़ी कर रही है और अक्का साहेब जैसे कुछ बेवकूफ लोग उनका सपोर्ट कर रहे हैं। वेल, यहां पर काला कोट भले ही अलग अलग संभावनाएं उन्हें बताकर चले गया और रीवा और उसकी आई को, लेकिन उनकी सुनता ही कौन है भला। यहां पर उनको तो लग रहा है कि सभी एक दिन घर से बाहर चले जाएगी, एंड यहां पर रीवा की एंट्री हो जाएगी। एंड यार इतने पढ़े लिखे लोगों की सोच अगर ऐसी होती है तो यहां पर अनपढ़ होना ही बेटर होता है मेरे ख्याल से, क्योंकि टीवी सीरियल के अंदर अगर ऐसी चीजें दिखाई जा रही है तो यहां पर वो लोग कह रहे हैं ना कि ये असली यूनिवर्स है ही नहीं, वो अलग यूनिवर्स में चल रहा है। तो हमारे यहां पर तो पढ़े लिखे लोग और नॉर्मल लोग भी जो है यहां पर ऐसी हरकतें नहीं करते हैं, क्योंकि हमारी संस्कृति इतनी मजबूत है कि ये सारे संस्कार तो हम लेकर ही पैदा होते हैं, तो ये सारी चीजें हमें पता होती है। वेल, यहां पर आप सभी को आने वाले एपिसोड में देखने को मिलेगा कि साथ में पूजा पाठ कौन करेगा। तो आप सभी को बता दूं कि गुड़ी पाड़वा की ये पूरी तरीके से जो पूजा पाठ है वो सभी और ईशान ही साथ में मिलकर करेंगे। लेकिन यहां पर कलेश की उत्पत्ति तब होने वाली है जब गिफ्ट का सवाल आएगा कि because Rewa भी गिफ्ट लाने वाली है, सभी भी गिफ्ट लाएगी, पर यहां पर सभी के गिफ्ट को लोग चीप बताकर साइड में सरका देंगे, लेकिन ईशान उसे तवज्जो देने वाला है। और यहां पर ईशान के लिए जो है सभी के मन में और भी अच्छी फीलिंग्स और, और भी अच्छी रिस्पेक्ट जो है वो बिल्ड होते हुए आपको नजर आएगी। यहां पर ही आपको चिन्मय की एंट्री देखने को मिलेगी। अब चलिए चल लेते हैं हम लोग सीधे प्रोमो की ओर, because मैं नहीं चाहता कि वीडियो और ज्यादा लंबा खींचा जाए, तो क्योंकि बताने के लिए फिलहाल बहुत कुछ है, लेकिन आपका सवाल सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बात कर लेते हैं प्रोमो के बारे में। तो प्रोमो में आपने देखा है कि लाल कलर की साड़ी में सभी जो है वो ईशान के पास जाती है बुके लेकर अपना हाल बताने के लिए, लेकिन यहाँ पर ईशान साफ रिजेक्ट कर देता है। अब आपको सबसे पहले तो बता दूं कि उनका लुक पहले आप चेक करते, ये वही वाला लुक था जिस दिन सभी और ईशान जो है यहाँ पर डिनर के लिए गए थे, बाद में हरिणी ताई के लिए हॉस्पिटल में गए थे। तो ये प्रोमो सीरियल के मेकर्स ने पहले शूट कर कर रख रखा था एंड हमारे सामने उन्होंने पेश कर दिया। तो यहाँ पर इस लुक में और इस तरीके का पूरा आपको बैकग्राउंड वगैरह बिल्कुल नहीं देखने को मिल रहा है, ये बिल्कुल उलट सीन होगा जहां तक न्यू अपडेट्स आ रही है उसके हिसाब से। चलिए मैं आपको बताता हूं कि इससे जुड़ी न्यू अपडेट क्या है और आखिरकार ये सीन एग्जैक्टली कैसा हो सकता है हम लोगों के लिए सीरियल के अंदर, क्योंकि प्रोमो तो सीरियल से बिल्कुल रिलेट नहीं करेगा जहां तक इस न्यू अपडेट का सवाल है। तो यहां पर बताया जा रहा है कि सभी जो है वो ईशान से thanks करते हुए नजर आएगी, उसके पास जाते हुए नजर आएगी सारी चीजों के लिए शुक्रिया करने के लिए और उसे बताने के लिए कि अब वो उसे चिड़कियां नहीं लगते हैं, वो उसे बहुत अच्छे लगते हैं और वो उनके साथ रह सकती है। ऐसे में यहां पर सभी को लगेगा कि ईशान सर को अगर वो सारी चीजें बताएगी तो शायद उनके लाइफ में जितने क्वेश्चन मार्क है, जितने सवाल है, जितने सारे ऑब्स्टिकल है वो सारे क्लियर हो जाएंगे और शायद उनकी लाइफ जो है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। लेकिन यहां पर सभी को लग रहा है कि इतना सब कुछ आसान है, ये बड़ी ही आसानी से पूरा हो जाएगा और यहां पर सभी यही सोचकर जाने वाली है ईशान के साथ। लेकिन वो कहते हैं ना कि सीरियल के मेकर्स को सिचुएशन क्रिएट करने में वक्त नहीं लगता है और यहां पर सीरियल के मेकर्स इसी मोमेंट पर जो है तीसरे शख्स यानी कि रीवा को ईशान के साथ आपको दिखाने वाले हैं। और हम लोगों को जितना ये सीन इरिटेट करने वाला है कि रीवा इस मोमेंट में क्यों बीच में आई है, जितनी परेशानी हम लोगों को होने वाली है उससे ही चार गुना सभी को होते हुए नजर आएगी। और सभी जिस कॉन्फिडेंस के साथ ईशान के पास जा रही थी सारी चीजें कहने के लिए, बताने के लिए, उतनी ही तेज रफ्तार से उसका दिल टूटने वाला है। Because यहां पर सभी ना कुछ कह पाएगी ना ईशान कोई जवाब दे पाएगा। बस यहां पर सभी ईशान और रीवा को देखकर जो है अपने आप में ये समझ लेगी कि नहीं, अगर वो ऐसा करती है तो यहां पर वो ईशान सर की लाइफ को बर्बाद कर देगी, because ईशान सर जो है वो रीवा मैम को पसंद करते हैं और मेरे जाने के बाद शायद वो रीवा से ही शादी कर लेंगे। ऐसे में यहाँ पर सभी को पहले के सारे मोमेंट याद आने वाले हैं, जब होली के दिन यहाँ पर ईशान रीवा से बात कर रहा था रूम के अंदर, तब भी सभी ने सुने थे। और उसके बाद गाड़ी के अंदर जब वो पेरिस की ट्रिप की बात करते हैं कि हम लोग हनीमून पे वहां पर जाने वाले थे, तो यहाँ पर सारी चीजें सभी के माइंड में जो है वो वापस आने वाली है और सभी को वहीं पर रियलाइज हो जाएगा कि मेरा ईशान सर को कोई भी गिफ्ट देना, thank you बोलना या प्रपोज करना कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि मेरी खुशी के लिए मैं ईशान सर की लाइफ को ऑलरेडी डिस्ट्रॉय कर चुकी हूं। अगर मैंने आज अगर ईशान सर को कुछ अपने दिल की बात बताई तो यहां पर वो पूरी तरीके से अपनी लाइफ को खराब कर लेंगे और उनकी लाइफ को और खराब नहीं किया जाना चाहिए। यानी कि ऑल ओवर सीरियल के मेकर्स ने प्रोमो दिखाया है, लेकिन सीन अलग होने वाला है जहां तक न्यू अपडेट का सवाल है, और कहानी घूम फिर के उसी पॉइंट पर आकर रुक जाएगी जहां पर ऑलरेडी चल रही है। यानी कि ये वो ट्विस्ट है जो कि सीरियल के अंदर आते हैं लेकिन कहानी पर इंपैक्ट नहीं देते, बस कुछ समय के लिए हम लोगों को इंगेज रखते हैं कहानी के अंदर। बाकी तो अब सारा जो दारमोदार है कहानी का वो चिन्मय के कंधों पर जाएगा, because अब मेन मुद्दा कहानी का चिन्मय ही होने वाला है, क्योंकि घर में एंट्री के साथ ही जो है आपको नए नए बवाल, नई नई साजिशें और नए नए चेहरे जल्द ही अब देखने को मिलेंगे। एंड यहां पर दोस्तों उम्मीद ऐसी है कि जल्द ही ईशा मैम और शांतनु भी लौट कर आ जाए, पर अब तक तो ये उम्मीद हमारी जो है हमेशा ही टूटते हुए नजर आई है। सीरियल के मेकर्स पता नहीं क्या चाहते हैं। बहुत सारी अपडेट्स ऐसी है कि सीरियल के मेकर्स ने किरदार ही रिमूव कर दिए हैं कहानी से, से पर अब समझ में नहीं आता है कि उनके बिना कहानी बढ़ाएंगे कैसे आगे, माता पिता के बिना ईशान को कैसे दिखाया जा सकता है, मतलब जो सुरेखा यशवंत ने किया उसका हिसाब कौन करेगा फिर। ऑल ओवर आपकी क्या राय है इस बारे में और अपडेट कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, और चिन्मय कैसा लगा आपको नया बताइए मुझे जरूर कमेंट सेक्शन से। कोई भी सवाल है तो शेयर कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में, यूजर नेम नजर आ ही रहा है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। मैं मिलूंगा आप सभी को अगली वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।